नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की नेजोमेक एम नेजल स्प्रे का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, नेजोमेक एम नेजल स्प्रे का उपयोग कैसे करना चाहिए और नेजोमेक एम नेजल स्प्रे की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की नेजोमेक एम नेजल स्प्रे का उपयोग करते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Nesomac M एक brand name है Nesomac M nasal spray के अंदर salt composition momentason होता है Nesomac M nasal spray का उप्योग नजला और allergy के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है allergy या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक में खुजरी होना, छींक आना और नाक का बंध होना आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए Nesomac M nasal spray का उप्योग किया जाता है इसके अलावा नाक के अंदर की सूजन को कम करने के लिए भी Nesomac M nasal spray का उप्योग किया जाता है Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Nesomac M nasal spray की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Nesomac M nasal spray की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे सिरदर्ध होना, नाक से खून आना, नाक के अंदर जलन, दर्ध, खुजली या सूखापन होना, मुह का स्वाद खराब होना, मुह से बद्बु आना, आखों में जलन, आखों में लालपन और आखों में धुंदलापन होना आदी side effects Nesomac M nasal spray की वज़ह से हो सकते हैं अगर किसी व्यक्ति को Nesomac M nasal spray का उपयोग करने के बाद नाक के अंदर जलन, दर्ध, खुजली या नाक से खून ज्यादा आता है या ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है तो ऐसे व्यक्तियों के लिए Nesomac M nasal spray का उपयोग करना recommended नहीं है अब हम discuss करेंगे की Nesomac M nasal spray का इस्तमाल कैसे करना recommended होता है आम तोर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर Nesomac M nasal spray की एक स्प्रे को दिन में दो बार नाक में डालने की सलाह देते हैं Nesomac M nasal spray को डालने से पहले आपको अपने सिर को थोड़ा सा आगे की तरफ जुका लेना चाहिए और उसके बाद Nesomac M nasal spray को नाक में डाल कर दबा देना चाहिए Nesomac M nasal spray का उप्योग करते समय नाक के दूसरे छिद्र को एक उंगली की मदद से बंद कर लेना चाहिए Nesomac M nasal spray को लेट कर या सिर को पीछे की तरफ जुका कर नहीं डालना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Nesomac M nasal spray का इस्तमाल करते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए 18 साल से कम उम्र के बच्चों में Nesomac M nasal spray का उप्योग लंबे समय तक या बार-बार नहीं करना चाहिए क्योंकि लंबे समय तक बच्चों में Nesomac M nasal spray का उप्योग करने की वज़ा से बच्चों की हाइट या ग्रोथ प्रभावित हो सकती है Nesomac M nasal spray के अंदर मोमेटासोन स्टेरोइड दवा मौजूद होती है जिसका लंबे समय तक बच्चों में उप्योग करने की वज़ा से बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है आपको अपनी nasal spray को दूसरे व्यक्तियों को कभी भी इस्तमाल करने के लिए नहीं देना चाहिए क्योंकि ऐसा करने की वज़से infection आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है Nesomac M nasal spray का लगातार बारह सब्ता से अधिक उप्योग करना recommended नहीं है इसलिए Nesomac M nasal spray का इस्तमाल बार बार या ज्यादा लंबे समय तक नहीं करना चाहिए Nesomac M nasal spray की नई बोटल का उप्योग करने से पहले या यदि आपने Nesomac M nasal spray का उप्योग पांच दिन से अधिक नहीं किया है तो Nesomac M nasal spray की पहली स्प्रे को बाहर की तरफ फैंक देना चाहिए प्रेग्मेंट महिलाओं के लिए Nesomac M nasal spray का उप्योग करना recommended नहीं है और अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Nesomac M nasal spray स्टनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं इसलिए डॉक्टर केवल बहुत ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही स्टनपान करा रही महिलाओं को Nesomac M nasal spray का उप्योग करने की सलाह देते है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Nesomac M nasal spray से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं